सिन्ज सीनियर वजीर शर्जील नामें कराचे में पीपल्स बस सर्वस जे नए रूट नंबर 13 जो इफ्तिताव करें चलिए। हाकसबे खां टावरताई शुरू थी जड़ नए रूट जी इफ्ताही तक्रीब हाकसबे जीरो पॉइंट थी तक्रीब में पीपी एमपी ल्याकत आसकानी इंब्यान अगवालन शिर्कत कई इफ्ताही तक्रीब जे मोके ते मीडिया सां गलाहीं दे सिन्ज सीनियर वजीर श सुंपराम कियों तरह जी होई सवलाई सां सफर करें सगन। पाकिस्तान पीपूल्स पार्टी की हुकुमत एस सिंध की जानिब से हर महतमे में कोशिश की जा रही है कि अवाम को रिलीफ पहुचाने के लिए एक्दामात लिए जाएं अवाम की जिन्दगी आसान करने के लि میں इस महंगाई के तुफ़ान में ज्यादा से जादा रिलیफ मिले इसलिए ही उसकी एक कड़िया है कि आज हम मारीपूर से लेके टावर तक मारीपूर से लेके टावर तक जो है एक ने बसरूट का आघास करने जा रहे हैं और ये इस महINGाई के दोर में अगर अवाम को, इस गरमी में अवाम को, इस हीड स्ट्रोक में अगर अवाम को एर कंडिशन द बसें इस तरह मिलें जिसे वो कम से कम किराए में वो अपना सफर भी üsकार कर सकें, अपने रोजगार के लिए जा सकें उनके असानी प्रदाओ तो यही प्राक्सान पीपूस पार्टी की संद्ध हकूमत का अजम है बेतर रिलीव पराम करना है कदम खेया हैं सहत जे शोबे में संद्ध हकूमत परा बेतरी ने इस पतालों कायम कही हुए है चेर्मेंट पाकस्तान पीपूस पार्टी मौतरम बिलावर बटो जड़दारी साब प्रेजिड आसवली जड़दारी साब चीफ मिनसर साब और पूरी संद्ध हकूमत जो है उसने यही फोकस किया हुआ है कि आपने अवाम को हर शोबे में हमें बेतर करना है उनकी सहुलत संद्ध की आसान करनी है हेल्थ के शोबे में आपको जिस तरह पता है कि पाकिस्तान के सबसे बहतरी नास्पिटल संद्ध में सब्सक्त मौजूद है जो सहलाब मतासरीन के लिए दुनिया की सबसे बड़े में बड़ी स्कीम संद्ध सूबा बनाने जा रहा है दुनिया की तारीख में 21 लाख खानदानों के लिए इतना बड़ा रिलीफ और से पहले नहीं मिला होगा इसी तरीके से हर शोबे में हुकुमत विसन कोशिश कर रही है कि जहां पर हमें चैलेंजिस पता है कि मुल्क में चैलेंजिस हैं विसन महंगाई का तूफान भी है तो उसमें हमें लोगों के लिए काम करके बात करनी है सीनियर वदीर शर्जी लेना में मनचे तो कुझ मानू अवाम में मायूसी पकड़ी रहा है आओ यकिन ड्यार्यां थो तो मायूसी जी काप गाल ना है कुझ मानू नाकारी गाल्यू पहलाएं पयातब 15 वी एन डियन में मुल्क में कुझ त्यनवार है पर प्रेशानी जी काप गाल ना है मुलक में कुछ नपयो थी हैने मंजे अवाम इस सीड़ब कारण के प्रेशान थी ज़रूरत ना है हुकूमत कम कंदी रहन दी अवाम कहम किसमजी साज़श के काम्याब थी रहन दी सासी टोला पाकिसान के नुकसान पाचान चाहिन था पाकिस्तानी कौम और साज़श के नाकाम बढ़ाएं दी ही मुलक असा सबनी जो आए असा के ही सब कुछ ठीक करनो आए वफा की अई सुभाई हुकूमत गड़ कम करे रही हुआ है समुरा वजीर मिनत कन प्या कोब बाहर खाती असा जो हाल तूं सही नतो करे सके मुलक अजेला या सांखे पाने कम करनो पौन लोग कुछ लोग मायूसी पहला रहे हैं कुछ लोग चाहते हैं कि मायूसी हो मैं आपको यकिनी तौर पर कह सकता हूँ कि कोई मायूसी की बात नहीं है कोई परेशानी की बात नहीं है कोई कुछ हवा नहीं होने वाला लोग जो आपको それ depending चाहते हैं मैंन्फी के मैसेजजस पहलाते हैं मैं आपको उम्मीद के साथ बात करता हूँ और बड़े वसू के साथ बात करता हूँ कि इन्शाला ताला ये सिस्टम भी चलेगा, हकूमत भी चलेगी और कोई कुछ नहीं होने वाला इस मुल्क में कोई इस खैसो खैल में भी ना रखे कि हम को इंतिशार फैला के और कि लोगों में मायूसी फैला के जो है, हम कोई आपने किसी मकसद में काम्याब होंगे, इन्शाला ताला पाकिस्तान तरقशी करेगा, येस कठन हलाथ हैं, महिगाई हैं, चैलेंजिस हैं, उन चैलेंजिस को मते नज़र रखते हुए हम सब ने मैनत करके जिस भी सेक्टर में हम लोगो gonna relief पहुचा सके हमने पहुचाना है यह हर एक की लिए ही जिमेदारी है ये वफाकी हकूमत के जो ख़ह जो हर सेक्टर में जो जो मैकमा है अपनी मेहनतों के साथ वो वुज़रा वजीराला पूरा सिंद्ध हकूमत को कोशिश यही कर रहे हैं दिन रात आपको नदर आ रहे हैं कि वो लोग अपने फील्ड में को रिलीव पहुचा सके तो उसी की कड़ी है हम सब को यह तया करना है कि मुल्क हमारा हमन सब्सक्राइब करता हूं कि मुल्क शाला पहले से बैतर चलेगा होना चोदे एलेक्शन कमिशन जो कानून पड़ी वटो उना में वाज़र लिख लाए तक हरी पार्टी चूंडू गरन जे आलाए आई कहरी नाए पी टी आए पांजे फारें फंडिंग जा आकाउंट लिक एलेक्शन कमिशन आफ पाकिस्तान के कानून को सब पढ़ लें दो अजार दो में शायद आखरी वो पॉलिटिकल पार्टी से एक्ट आया था वो पढ़ लें उसमें लिखा हुआ है कि कौन कौन सी पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन लडने के इलेजिबल है कौन कौन सी बहुत वाज़ हैं उसमें बहुत वाज़ हैं और मैं यह नहीं करा कि यह जाती तोर में मेरी राय है या मेरी पार्टी की राय या किसी राय है हमें हमारे मुल्क में कानून पर चलना पड़ेगा यह बात वाज़ है यह नहीं हो सकता कि कोई मैं यह कहूं कि जी मैं पॉपूलर एक MPA हो तो स्क्राइब है कि मैं स्क्राइब है कानून तोड़ना शुरू कर दूँ सलिए लोगों कर दड़ना की आप ङ offenders काईंगा लिए बेसों को आग लगाओ आप जो है आजम से बालातर नहीं हो सकता ही यह कहीं पर नहीं कोई कानून से बालातर हो मुक्तलब मुलक करन में पीटी आए जे बानी जे हका में ठाहरा मनजूर थी रहा है असान जे मुलक की मौमलन ते मुलक का बाहर खत्ता लिक्या त्यावजन पीटी आए जे बानी आए में पकेचे उता पाकसान जीम दाद रोकी वनी कहें पे जमूरत में कहें कानून हथन में खनवारों शक्त सुझे करें उसरे ला मुलकन में बरो आहे ता सामट सो ठोकियं दो की सके आज हम देखते हैं कि दुनिया की मुक्तलिफ मुमालिक से करारदाते पास हो रही हैं इमरान खान की आजादी के लिए मेरा सवाल है अगर किसी उन मुलकों में सब चिन्हें छोड़ दे कोई कानून को अकर तोड़े तो क्या वहां पे किसी और मुलक की करारदातों प के कहें आएमेफ को ये लोग लेटर्स लिखें और उनकी पूरे वज़रा हुकूमतें लेटर लखें कि लिए पाकिस्तान की इमदाद बंद कर दी जाए कौन सी हद तक वो लोग नहीं गिरें इस मुलक को नुक्सान पहुचाने की लिए तो जो शक्स उस हद तक इस मुलक क लिए गिरें तो क्या उसके लिए सिर्फ किसी मुलक की करारदाद जो के पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है उस पे आके हम कहें कि जी ने किसी शक्स को छोड़ दिया जाए या उन्हीं उसी मुमालिक में कैपिटल हिल का जो वाक्या हुआ था कैपिटल हिल में दस दस पंद कानून हाथ में लेना नहीं होता दुनिया पूरे दुनिया के किसी भी चाहिए कोई बड़ा तरक्य आफ़ता